Hello students, welcome to MK Maths World. Students जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनके लिए थैंक यू, और जो हमारे चैनल पे नए हैं वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई स्टडी बेस्ड वीडियो आप तक पहुंच पाएँ। स्टूडेंट, हम नाइन्थ क्लास का चैप्टर फिफ्थ कर रहे थे फैक्टराइजेशन। आज हम उसके नेक्स्ट सम जो हैं वो करेंगे। उसका फर्स्ट जो फाइव सम है वो लास्ट वीडियो तक हम कर चुके हैं। आज नेक्स्ट सिक्स सम देखो, sixteen into A plus B का whole square minus four A minus four B. अब स्टूडेंट अगर दोनों में देखें कि क्या कॉमन है, कॉमन वाला मेथड कहाँ है ना, उसने इसमें करना है, तो सेम कुछ भी अभी तक हमें नज़र नहीं आ रहा, ठीक है। अगर हम इनको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लें, फर्स्ट पार्ट ये हो गया और सेकंड वाला ये, ठीक है। अब इसमें से यहाँ पे सिक्सटीन है और ए प्लस बी है। दूसरी तरफ अगर हम फोर कॉमन निकाल लें बाहर, ठीक है ना, फोर बाहर निकाल लिया तो अंदर ए, अगर माइनस भी निकाल लेंगे तो ए प्लस बी बच जाएगा, है ना। तो फिर चांसेस हैं ना कुछ कॉमन निकलने के, फोर यहाँ पे फोर फोर या सिक्सटीन और दूसरी तरफ ए प्लस बी, तो कॉमन निकाल लेंगे पहले ऐसे, माइनस फोर बाहर आ गया, अंदर ए प्लस बी बच गया। अब दोनों तरफ देखो, यहाँ फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर भी दोनों में है, ए प्लस बी यहाँ टू टाइम है, यहाँ वन टाइम है, तो ये भी बाहर निकल सकता है, है ना। तो four into A plus B common निकाल लेंगे, तो ये आ गया हमारे पास four into A plus B common, अंदर यहाँ पे बचा four into A plus B, दो थे यहाँ पे, एक बाहर निकल गया, यहाँ पे ए प्लस बी, इधर ये पूरी टर्म जो है बाहर है, four into A plus B है ना, तो अंदर बच गया माइनस वन। अब यहाँ पे ये तो ऐसे ही आ जाएगा four into A plus B, bracket में अंदर क्या आएगा, फोर अंदर ले जाएंगे, four A plus four B plus one. अब अलग अलग वेरिएबल्स हैं, इनको हम ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, तो यही हमारा आंसर होगा। फैक्टर बन गए ना सभी। स्टूडेंट देखा कितने इजी वे से हमने ये टॉपिक सीखा है। ऐसी और स्टडी बेस्ड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर करें। Thank you.